हमारे इंडियन सर्वर में 30 days login event आये था तो उसमें एक black t-shirt आये थी तो क्या आपके पास यह black t-shirt है जो कि इंडियन सर्वर में काफी जादा rare है like angelic paint और क्या आपको पता है इंडियन सर्वर का most demanding emote कौन सा है जिसे हर इंडियन प्लेयर चाता है कि यह emotes मेरे पास हो जो सभी क अच्छा लगता है वह emotes से ऐसा है कि वह सबके mindset पर बहुत बड़ी चाप छोड़ जाता है कि आपको पता है वह emotes कैसा है तो ऐसे interesting fact के लिए जुड़े रही है हमारे वीडियो से और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजिए तो चलिए वीडियो में fact number one the Cape Town ये जो fact है ये Cape Town से related ही है हमारे free fire game में जो Cape Town area है वो free fire का सबसे ज्यादा घर वाला area है जी हां आपने सही सुना free fire में सबसे ज्यादा घर Cape Town में ही है यहां loot सबसे कम होती है I don't know इसके पीछे का reason क्या है but आप कभी notice कर ले न other area के compare में Cape Town में बहुत कम loot होती है सबसे ज्यादा घर और खाली घर Cape Town में ही है यह एक इंटरेस्टिंग फेट है फिरिफायर का fact number two most used fake name हमारे free fire server में बहुत से ऐसे fact ideas है जो likes के लिए अपना in-game name change कर देते हैं तो क्या आप जानते हैं इंडियन फिरिफायर का most used in-game name कौन सा है वो है राइस्टार आप तो जानते ह राइस्टार इंडिया में कितना famous है जी हां राइस्टार इतना ज्यादा famous है कि उसके नाम से ही लोग fake ideas बनाकर हजारो likes इकठा कर लेते हैं उसकी सिप नाम की fake ideas बनाकर क्या आपने भी कभी राइस्टार की fake ideas देखिए तो comment में जरूर बताएगा और क्या मेरी तरह आप भी राइस्टार के बहुत बड़े fan हैं तो वीडियो को like जरूर कीजिएगा और हां आप यह जरा सभी ना सोचिएगा कि सब राइस्टार की fake ideas बनाकर likes ले रहे हैं और मैं राइस्टार के fan से like ले रहा हूं वीडियो को like और channel को subscribe जरूर कीजिएगा fact number 3 first gun हमारे free fire में बहुत सारे weapons हैं बट आपने कभी ऐसा सोचा है free fire ने सबसे पहला weapon कौन सा launch किया था यह background में आप जो weapons देख रहे हैं जब free fire launch हुआ था free fire ने साथ इन गन्स को launch किया था यह सारे बहुत सारे हैं बट आप देख सकते हैं कि कितने सारे गन्स है इनको repeat कर रहा हूं आप देखके काउंट करके बता सकते हैं कोमेंट में कि यह गन्स कितने और कौन गन्स हैं अगर आप लोग अभी तक video देख रहे हैं और video को like नहीं इवेंट क्या आप हमारे फिरिफायर के इतने ओल्ड प्लेयर हो कि जब 30 डेज लॉगिन इवेंट आया था ज्यादा दिनों के बात नहीं है तो उसमें कुछ ऐसा सीन था कि आपको 30 डेज लॉगिन करना है और उसमें हमें कुछ न कुछ छोड़े मोटे रिवाड्स देखने क लिए मिल जाते थे तो क्या आप जानते हैं जब वह 30 डेज लॉगिन इवेंट आया था तो उसमें हमें कौन-कौन से रिवाड्स देखने के लिए मिलते थे और इस इवेंट में 20 डेज लॉगिन पर हमें एक ब्लेक कलर की टीशर देखने को मिलती थी जो कि इंडियन सर्व इमोट फिरिफायर का कौन सा है उनिर फिरिफायर में बहुत से बहुत से ओपी यवाले याँ Mis में सब्सकर से ज़्याद टिमांडिंग में रहने वाले इमोट्न से वह कौन से मी मुट है वो है flag and throne वाला जी हाँ flag and throne वाला I mean flag और ये flag के साथ साथ throne वाला जो emote है free fire emote launch के बाद ही इन दोनों का demand सबसे ज़्यादा free fire world में दिखा गया सबसे ज़्यादा इन दोनों की demand आज तक थी और आभी तक है इन दोनों की demand इसलिए भी ज़्यादा है क्योंकि ये एक improve type looks देते हैं जो कि free fire players के mindset पे effect डालता है अगर वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को like और चैनल को subscribe किजिए क्योंकि हम अपने चैनल पे free fire से related हैं सही interesting वीडियो आप सब के लिए लाते रहते हैं तब तक के लिए बाई बाई